नमो नारायण। प्रिय मित्रों और साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, प्रभु के चरणों में मेरी प्रार्थना है। दर्द आपके पास दवा है देवाधिदेव शनिदेव, और है समस्या आपके पास समाधान है देवाधिदेव शनिदेव। मेरे आराध्य की कृपा से पुनः आपके सामने success की और शुभाक्षर का अद्भुत उपाय लेके आया हूं। ये उनकी दया है कि उन्होंने मुझे मौका दिया है कि मैं राष्ट्र की सेवा करूं। सदा खुश रहो यानी एस के आर के इस उपाय में आपकी जीवन की हर समस्या का समाधान है। बस ये उपाय आप शुरू करें और लगातार नब्बे दिन करें। हर रोज एक शुभाक्षर और एक success की बताता हूं। अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस शुक्रवार का दिन है और आज की success की और शुभाक्षर आपके सामने है। एस के आर सदा खुश रहो। हर रोज के गोचर के आधार पर बनाता हूं ये उपाय, इस पे मेरा कोई मौलिक अधिकार नहीं है, ऋषियों का प्रसाद। हाँ, ज्योतिषीय अनुभव, गुरु महाराज जी की कृपा और जो मुझे मिला है वो बांट रहा हूं। नब्बे दिन कर लीजिए, मात्र नब्बे दिन इस उपाय को निरंतर कर लीजिए, दर्द नहीं रहेगा, परेशानी नहीं रहेगी आपके पास, क्योंकि ये उपाय पूर्णतः प्रकृति से जुड़ा हुआ है और इसमें कोई मेहनत नहीं। सारे उपाय प्राकृतिक वस्तुओं से मैंने तैयार किए और अपने जीवन में प्राकृतिक वस्तुओं का उपयोग लाकर जीवन को कैसे संतुलित किया जाए, ऊर्जा का रूपांतरण कैसे हो, ये एक अद्भुत कला है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं। भारतीय सनातन संस्कृति का अद्भुत अद्भुत भेंट है साथियों ये उपाय शुभाक्षर और success की। इस उपाय से हमने अपना संबंध प्रकृति से जोड़ दिया तो किस्मत की चाबी हमारे पास हो। चौबीस घंटों में कोई चमत्कार तो नहीं होगा, क्योंकि मैं दावा नहीं करता हूं, मैं अनुभव में विश्वास करता हूं। ये समझ में जरूर नहीं आएगा आपको, लेकिन अनुभव में आएगा। निरंतर अभ्यास नब्बे दिन बदल देगा आपका भाग्य, बदल देगा भाग्य। हाँ, और यदि भाग्य नहीं बदला संवर जाएगा आप, क्योंकि मेरे गुरु महाराज जी कहते हैं भाग्य बदला नहीं जा सकता है, लेकिन भाग्य को संवारा जा सकता है। लेकिन मसला चौबीस घंटे का नहीं है, धैर्य और संयम का मसला है, अभ्यास का मसला है। हर रोज एक ग्रह संतुलित होगा इस उपाय से आपका, हर रोज एक ग्रह।
भले ही आपके समझ में नहीं आए लेकिन अनुभव में आ जाए। बस जरूरत है विश्वास की, परिपूर्ण समर्पण की, धैर्य की, संयम की, निरंतरता की, खंडित नहीं होना चाहिए, जल्दबाजी नहीं करें। चौबीस घंटे का प्रयोग है, हर रोज चौबीस घंटे बाद एक शुभाक्षर और success की आपको बताता हूं दोपहर दो बजे आपके सामने हूं पुनः। और आज की जो success की है, जो शुभाक्षर है, वो आपके आपको जरूर बताऊं, लेकिन ध्यान रखिए लगन क्या, दशा क्या, ग्रह कहां बैठे, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता आप कहां रहते हैं। ग्रह गोचर के आधार पर बनाए गए ये ज्योतिषी उपाय अवश्य आपको लाभ देगा, आपको खुशी देगा। मित्रों साथियों, अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस शुक्रवार का दिन है। छोटा सा उपाय, आज प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त हो स्नान उपरांत पीला चंदन, पीला चंदन ध्यान रखिएगा, पीला चंदन, और पीले चंदन से आप पीपल की छोटी सलाखा ले लीजिए। पीले चंदन से आपकी जो अनामिका उंगली, ये अनामिका उंगली होती है, ध्यान रखिए, अनामिका उंगली के निचले पोर पर, ये वाला पोर ध्यान रखिए, ये वाला पोर, ये अनामिका उंगली है, इस सबसे निचला पोर है, ये ये सबसे निचले वाला। प्रातः नित्य क्रम से स्नान उपरांत सुबह छह बजकर बीस मिनट पर इस जगह पर क्लीम लिख दीजिए, क आधा क ली और बिंदी, क्लीम, बस इतना करना है। इन दोनों जगह पर क्लीम लिख दीजिए। छोटा सा उपाय है। दोपहर में एक बजकर सत्ताईस मिनट पर पुनः पीले चंदन से और पीपल की सलाखा से यहां क्लीम लिख दीजिए। रात्रि में सोने से ठीक दस मिनट पहले इन दोनों जगह पर पुनः क्लीम लिख दीजिए। यदि पीला चंदन नहीं मिल रहा है तो लाल स्याही के बॉल पेन से भी आप यहाँ क्लीम लिख सकते हैं, स्याही से वाले पेन से भी आप क्लीम लिख सकते हैं। निचले पोर पर, इस पोर पर ध्यान रखें, क्लीम, आधा क ली और बिंदी, क्लीम। क्लीम को आप मेरे, मैं बोल रहा हूं तो आप स्क्रीन पे देखिए, वो शब्द आपको नजर, मैंने लिख के भी बता रहा हूं, क्लीम लिखना आप बस। अब आप इस उपाय को करके देखिएगा आज के दिन, ये एक ऐसा उपाय है खुशियों से आपकी झोली भर देगा। नमो नारायण। आज का शुभाक्षर यानी शुक्रवार अठारह फरवरी दो हज़ार बाईस का शुभाक्षर जो है वो गगन वाला घ है, घर वाला घ है। शुभाक्षर प्रातः सात बजकर पांच मिनट के आसपास इस उपाय को करना है। सफेद प्लेन पेपर लेना है जिस पर कुछ नहीं लिखा हो, प्रिंट नहीं हो, एकदम सफेद प्लेन पेपर, आप देख लीजिए, एकदम सफेद, कुछ नहीं लिखा हो।
और उस पर लाल स्याही के पेन से बीचों बीच में गगन वाला, घर वाला घ लिखना है। लिखना बीचों बीच में, आप देख लीजिए एकदम बीचों बीच। ध्यान रहे, शुभाक्षर को लिखने का जो टाइम है वो मात्र सत्रह सेकंड का है। सत्रह सेकंड में परिपूर्ण समर्पण, विश्वास, प्रेम के साथ इस शुभाक्षर घ को लिखना है और अनुभव करना इसकी ऊर्जा को अपने सबकॉन्शियस माइंड, अपनी चेतना में। इसको अब अपने सामने रख दीजिए श्रद्धा भाव के साथ। शुद्ध कंबल का आसन, पहला उपाय प्रारंभ। सहज भाव से अपने पूरी श्वास को अपनी फेफड़ों में भर दीजिए। जब श्वास पूरी फेफड़ों में भर दें, पूरी श्वास को आप बाहर निकाल दीजिए। अब श्वास को रोक दीजिए, न लेना न छोड़ना, रोक दीजिए। जब श्वास रोका, पेट को भीतर खींचिए। पेट भीतर खींचते हुए अपना जो लोअर पार्ट ऑफ बॉडी है, यानी जो गुदा स्थान है, उसका संकोचन करिए, उसके ऊपर की ओर खींचिए, ऐसे खींचिए ऊपर की ओर। जब आप गुदा स्थान को ऊपर की ओर खींचेंगे तो सीधा हाथ है आपकी, इसकी पहली उंगली और ये जो अंगूठा है, इसे जहां पर आज्ञा चक्र है, जहां पर बिंदी लगाते, तिलक लगाए, वहां जोर से पंच करिए। श्वास भरा, श्वास को बाहर छोड़ा, श्वास रोका, पेट को भीतर खींचा, lower lower part of body यानी गुदा स्थान को संकोचन कर ऊपर खींचा, यहां पंच किया सत्रह सेकंड। इस सत्रह सेकंड में आपकी चेतना पे, आपके सबकॉन्शियस माइंड में शुभाक्षर घ रहना चाहिए। सत्रह सेकंड के छोड़ दीजिए। पुनः आप श्वास को भरिए, पूरी श्वास को बाहर निकालिए, पेट को भीतर खींच दीजिए और श्वास को रोक दीजिए, गुदा स्थान को संकोचन कर ऊपर खींचिए और पंच करिए सत्रह सेकंड। और इस सत्रह सेकंड में आपकी चेतना, आपके सबकॉन्शियस माइंड, अपने श्वासों के पास शुभाक्षर घ रहना चाहिए। ऐसा चार बार करें, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड। आपके सबकॉन्शियस माइंड में परिपूर्ण प्रेम और विश्वास के साथ शुभाक्षर घ रहना चाहिए। एक मिनट आठ सेकंड, मात्र एक मिनट आठ सेकंड। अद्भुत लॉ ऑफ अट्रैक्शन के आधार पर यह उपाय है और यह काम करता है। हर दर्द, हर परेशानी, हर मुश्किल को आसान करेगा। कारोबार, कैरियर, नौकरी, परिवार, स्वास्थ्य में कैसे भी विघ्न और बाधा है उसे दूर करेगा।
जीवन को संतुलित करेगा, क्योंकि हर रोज एक ग्रह आपका अनुकूल होगा इस साधना से, इस उपाय से। अब आप पुनः कंबल पर आप बैठे हैं, दूसरा उपाय शुरू करना है। ये भी एक मिनट आठ सेकंड का है। जो शुभाक्षर घ है, लॉ ऑफ विजुअलाइजेशन, अपनी चेतना के साथ लॉ ऑफ विजुअलाइजेशन का ये एक मिनट आठ सेकंड का उपाय। ज्यादा मैं समय नहीं ले रहा, टोटल पांच मिनट चालीस सेकंड का ये उपाय आपको धनवान बना देगा, ज्ञानवान बना देगा, सामर्थ्यवान बना देगा, मजबूत बना देगा। अब आप शुभाक्षर घ को अपने सामने लाइए और खुली आंखों से सत्रह सेकंड के लिए इसको प्रेम से अनुभव करिए, महसूस करिए, खुली आंखों से देखिए। सत्रह सेकंड के बाद अपनी दोनों आंखों को बंद कर दीजिए। अपने सबकॉन्शियस माइंड, अपनी चेतना, अपनी श्वासों, अपने आज्ञा चक्र पर शुभाक्षर घ को अनुभव करिए। सत्रह सेकंड के बाद आंखों को खोल दीजिए। पुनः खुली आंखों से सत्रह सेकंड शुभाक्षर घ को देखिए। आंख बंद कर दीजिए। पुनः बंद आंखों से शुभाक्षर घ को सबकॉन्शियस माइंड, चेतना और आज्ञा चक्र पर अनुभव करिए। यानी सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, एक मिनट आठ सेकंड यानी अड़सठ सेकंड। इसको दो बार खुली आंखों से, दो बार बंद आंखों से अनुभव करिए, अपने सामने रख दीजिए। मित्रों साथियों, अब तीसरा उपाय शुरू होता है और ये उपाय भी एक मिनट आठ सेकंड का है और तीन बार करना है। अंगुलियां और अंगूठे को मिला दीजिए। अब शुक्री मुद्रा बन गई। हाथ ऐसे भी रह सकता है, हाथ ऐसे भी रह सकता है और हाथ ऐसे भी रह सकता है, जो आपको सुविधा, कोई ज्यादा बंधन नहीं। मन चंगा तो काठोती में गंगा। इस मुद्रा में आप एक मिनट आठ सेकंड के लिए ये उपाय पहला है, इसको तीन बार करना है। पहले सत्रह सेकंड के लिए, मैंने अड़सठ सेकंड का ये उपाय है। पहले सत्रह सेकंड में धीरे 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 आप श्वास को भरना है अपने फेफड़ों में। सत्रह सेकंड में आपने श्वास को भरा है, वो सत्रह सेकंड आपकी चेतना, आपके सबकॉन्शियस माइंड में शुभाक्षर घ रहना है। सत्रह सेकंड तक आपको श्वास को अपने फेफड़ों में रोकना है शुभाक्षर घ के साथ। अब आप सत्रह सेकंड में धीरे धीरे श्वास को छोड़ दीजिए शुभाक्षर घ के साथ। आपकी चेतना आपके सबकॉन्शियस माइंड में रमना चाहिए शुभाक्षर घ। अब न श्वास छोड़ना है न लेना है। सत्रह सेकंड के लिए श्वास को बाहर रोकना है, चेतना में रहेगा शुभाक्षर घ। टोटल अड़सठ सेकंड यानी एक मिनट आठ सेकंड। ऐसा आपको तीन बार करना है। पांच मिनट चालीस सेकंड हो गया मित्रों। अब आप शुभाक्षर घ को फोल्ड कर दीजिए और फोल्ड करके जो लाल कपड़े की थैली मैंने बोल रखी है, एक छोटी सी थैली बना दीजिए, इसमें डाल दीजिए और ये दिन भर आपके पास रहे।
ये जो तीन मिनट चौबीस सेकंड का लास्ट वाला उपाय था, इसे आप दोपहर एक बजे से लेकर दो बजे के बीच में छह बार पुनः करिए। शुभाक्षर घ आपके पास में है। रात्रि में सोने से ठीक नौ मिनट पहले, दस मिनट पहले, रात्रि में सोने से ठीक दस मिनट पहले भी आप सोने जाएंगे और कोई काम नहीं है। अब आप ये जो तीन मिनट चौबीस सेकंड वाला प्रोग्राम है, उपाय है, यानी श्वास को लिया, श्वास को रोका, श्वास को छोड़ा, श्वास बाहर रोका, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, सत्रह सेकंड, प्रत्येक सत्रह सेकंड में श्वास के झूले पर शुभाक्षर घ को झुलाना है। ऐसा रात्रि में सोने से दस मिनट पहले नौ बार करना है। दस पश्चात ये जो शुभाक्षर जो थैली में है, अपने ऊपर से सात बार एंटी क्लॉकवाइज उतारिए और अपने तकिए के नीचे रख दीजिए। मित्रों साथियों, सुबह नहा धोने के बाद सर्वप्रथम ये जो शुभाक्षर घ है इसको बीचों बीच में से फाड़ दीजिए। ध्यान रखिएगा, बाएं दाएं नहीं, एकदम बीचों बीच में से इसको फाड़ दीजिए। यदि आपके आसपास तालाब है, बहता पानी है, नदी है, इसमें प्रवाह कर दीजिए, किसी बहते हुए पानी, स्वच्छ जल या तालाब। और नहीं है तो घर के बाहर किसी वृक्ष के नीचे गड्ढा खोद के इसको दबा दीजिए। मित्रों साथियों, आज नहीं कर सकते तो पवित्र स्थान में, पूजा स्थान में इसको रख दीजिए। जब समय मिले तब इसे पानी में प्रवाह करिए या नदी में प्रवाह करिए, नहीं तो किसी पेड़ के नीचे इसे गड्ढा खोद कर दबा दीजिए। हाँ, ऐसी जगह पर रखें जहां ये पैरों में नहीं आए, पेपर को जलाना नहीं है और नहीं कचरे में फेंकना। मित्रों साथियों, इसको समझिए थोड़ा सा, ये अद्भुत उपाय है और आने वाले दिनों में इस उपाय की आपको आवश्यकता पड़ेगी, इसीलिए मैं पहले से बता रहा हूं। ये अद्भुत है, अद्भुत उपाय है। इसमें मेरा कोई मौलिक अधिकार नहीं है। ये सिद्धों की दुनिया का प्रसाद है, आपको बांट दिया, मानो न मानो आपकी मर्जी।